Neet 2024 के application form में बहुत सारे स्टूडेंट ने बहुत सारी गलतियां की है, लाइक कोड्स में हो गया, फिंगरप्रिंट में हो गया, फोटोग्राफ में हो गया, इसी तरह के और भी बहुत सारे मिस्टेक्स किए हैं जिस वजह से डर रहे हैं कि फॉर्म कहीं रिजेक्ट ना हो जाए। तो इसलिए इस वीडियो में बताऊंगा कि आप Correction Window में क्या-क्या चेंजेस कर सकते हो, क्या-क्या नहीं कर सकते। अगर कोई गलती किए हो उसको अगर चेंज नहीं कर पाते हो तो उसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है, और Correction Window कब तक आएगा, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फोटोग्राफ, सिग्नेचर और फिंगरप्रिंट में अगर आप कुछ गलती किए हो, लाइक फोटोग्राफ में नेम एंड डेट मेंशन करना भूल गए, फिंगरप्रिंट आपका पूरा अपलोड नहीं हुआ, तो मैं आपको बता दूं लास्ट ईयर जो है ना ये सब कुछ चेंज करने का ऑप्शन नहीं दिया गया था। लेकिन उससे पहले जितने भी ईयर थे हर साल Documents में ऑलमोस्ट सब कुछ चेंज करने का ऑप्शन दे दिया जाता था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस बार जो है ना फॉर्म फिलअप करते वक्त बहुत सारे ग्लिचेस हो रहे थे, एरर आ रहा था फॉर्म फिलअप करते वक्त, इसलिए मोस्ट प्रोबेबली इस बार जो है सब कुछ एडिट करने का ऑप्शन दे दिया जाएगा। इसको लेके आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगर आप छोटे मोटे गलती की हो, नेम एंड डेट मेंशन करना भूल गए फोटोग्राफ में, तो इसको लेकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आपका फॉर्म बिल्कुल रिजेक्ट नहीं होगा, आराम से आपका एडमिट भी आएगा, एग्जाम भी दे सकते हो। लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट में जाके हेल्प डेस्क में आप अपना प्रॉब्लम मेंशन करके स्क्रीनशॉट लेके आप जरूर सेंड कर देना। नेक्स्ट, Category Certificate या फिर नॉर्मल सर्टिफिकेट में अगर आप कुछ भी गलती की हो, डिटेल्स में कुछ गलती की हो, तो ये सब कुछ आपको चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको लेकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हर साल चेंज करने का ऑप्शन दे दिया जाता है। Third, codes and qualification details में अगर आप कुछ भी गलती की हो तो ये सब कुछ आप चेंज कर सकते हो। इसको लेकर ज़रा से भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हर बार चेंज करने का ऑप्शन दे दिया जाता है, हर एक डिटेल्स आप सब कुछ चेंज कर सकते हो। फोर्थ, एड्रेस में आप कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। जो एड्रेस आपने दे दिया अपने स्टेट के अकॉर्डिंग वही एड्रेस रहेगा। अगर आप सोच रहे हो कि आप एग्जाम सेंटर चेंज करोगे तो आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग ही एग्जाम सेंटर चूज कर सकते हो, दूसरे स्टेट में आप अपना एग्जाम सेंटर चूज नहीं कर सकते। फिफ्थ, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में अगर आपने मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी में कुछ गलती की हो तो इसको आप चेंज नहीं कर सकते। एक बार जो आपने फिल कर दिया वही आपका रहेगा। अगर आप ऑप्शनल वाले ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर में गलती की हो तो इसको लेकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं, उसमें उतना फर्क नहीं पड़ेगा। आपका मेन ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर एक्टिव रहना चाहिए, ये ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट, पर्सनल डिटेल्स में अगर आप कुछ गलती की हो, लाइक अपने नेम में मिस्टेक कर दी हो, पेरेंट्स डिटेल्स में कुछ मिस्टेक की हो, तो पेरेंट्स डिटेल्स में आप सब कुछ चेंज कर सकते हो, लेकिन नेम जो है लास्ट ईयर चेंज करने का ऑप्शन नहीं दिया गया था, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इस बार हो सकता है कि आपको ऑप्शन दे दिया जाए। लेकिन फिर भी अगर ऑप्शन नहीं दिया जाता है, छोटी मोटी गलती की हो, नेम में छोटा मोटा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, एक अल्फ़ाबेट गलत हो गया है, तो उसके लिए इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप आराम से एग्जाम दे पाओगे। लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हेल्प डेस्क में जाके अपना प्रॉब्लम ज़रूर मेंशन कर देना, ताकि आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने का ऑप्शन दे दिया जाए। लास्ट, नेशनलिटी और जेंडर में आप कोई भी चीज़ चेंज नहीं कर सकते। जो भी आपका नेशनलिटी है उसी के अकॉर्डिंग आपका रहेगा। लेकिन अगर आप फिर भी गलती की हो तो हेल्प डेस्क में एक बार मैसेज कर देना, हो सकता है कि आपको ऑप्शन प्रोवाइड कर दिया जाए। अदरवाइज ऐसे उतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस बार जो फॉर्म में बहुत सारे ग्लिचेस हो रहे थे, बहुत सारे एरर आ रहे थे, मोस्ट प्रोबेबली इस बार हर एक चीज़ चेंज करने का ऑप्शन दे दिया जाए। वैसे भी मैं आपको बता दूँ कि आपका फॉर्म जो है मोस्ट प्रोबेबली रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत कम रहेगा। अगर आप बिल्कुल छोटे मोटे मिस्टेक्स किए हो तो उसमें से कोई कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप आराम से एग्जाम दे सकते हो। लेकिन अगर आप बड़े मिस्टेक्स किए हो, लाइक फोटोग्राफ में आप गलती की हो, फोटोग्राफ आपका नहीं है, या फिर फिंगरप्रिंट वगैरह में गलती की हो, तो इन सब की वजह से हो सकता है कि आपका एडमिट कार्ड तो आ जाए लेकिन एग्जाम सेंटर में आपको एंट्री ना मिले, ये भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो मेक श्योर ये सब चीज़ आप देख लेना एक बार फॉर्म में, अगर गलती की हो तो मैसेज कर देना हेल्प डेस्क में, और Correction Window में अगर ऑप्शन आता है तो जरूर चेंज कर लेना। Correction Window कब आएगा? रजिस्ट्रेशन डेट खत्म होने के 5 से 6 दिन बाद ओपन हो जाएगा, यानी कि 17 मार्च या फिर 18 मार्च तक ओपन हो जाना चाहिए। जब ओपन होगा मैं आपको बता दूंगा, उसको लेकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सब कुछ मैं आपको दिखा दूंगा क्या क्या आप चेंजेस कर सकते हो, कैसे चेंजेस करना है। तो नीट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ मेरे चैनल पर मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस मुझे आपको ये बतानी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.